Brought to you by Agilis Diagnostics Agilis Diagnostics पीछे से आ रही मालगाडी के टककर मानने से ये दुर्गट ना हुई है रेल मंत्री अश्विनी वैशनम ने ट्वीट कर बताया कि हाथसे में जान गवाने वाले यात्रियों के परिजनों को 10-10 लाक रुपए और गंभीर रूप से घायल को धाई लाक जबकि कम घायलों को 50-50 जार रुपए की आर्थिक मदद दी जाएगी ऐसे ही हाथसों को रोकने के लिए रेल्वे ने कवच आटोमाटिक ट्रेन प्रोटेक्शन टेक्नोलोजी तैयार की है इसके लिए रेल्वे जल्धी 5000 करोड रुपए का टेंडर जारी करने वाली है आगे आपको इससे जुरी तमाम जानकारी बताते हैं भारतियों रेल्वे के बालसोर में हुए ट्रेन हाथसे में 296 लोगों की मौत हो गई थी और 1200 लोग खायल हुए थे पहला कवच टेंडर साल 2021 में जारी किया गया था ये सिर्फ 3000 किलोमेटर का था ये सिस्टम हुमन एरर से होने वाले एक्सिडेंट को रोकने की ताकत रखता है कवच आगे कावट को पहचान कर गाड़ी को रोकने में मदद कर सकता है इस सिस्टम से ट्रेनों की टक्कर और पट्री से उतरना रोका जा सकेगा रेल मंत्री अश्वीनी वैशनव ने बताया कि 10,000 किलोमेटर रेलवे ट्रैक पर कवच को लगाने का काम जल्द शुरू होगा लगभग 6,000 किलोमेटर ट्रैक का DPR तयार हो चुका है और 4,000 किलोमेटर का लगभग पूरा होने वाला है इस सिस्टम को डेवलप करने का काम साल 2012 में शुरू हुआ था फिलाल लगभग 1500 किलोमेटर ट्रैक पर कवच लगाया जा चुका है नई टेंडर के अनुसार हर साल लगभग 7 से 8,000 किलोमेटर रेलवे ट्रैक पर कवच लगाने की योजना है इस गती से 70,000 किलोमेटर लंबा भारतिय रेल नेटवर्क 10 साल में कवच से लेस होगा अब तक दक्षिन मध्य रेलवे पर 1465 रूट किलोमेटर और 149 लोकोमोटिव पर तैनात करते हुए 6,000 किलोमेटर कव सारे फायते जिन में मार्केट न्यूजलेटर, लाइब चैट पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, मार्केट आउटलुक, वीकेंड पर मार्केट स्कैन, एंकर्स के साथ चैट और भी बहुत कुछ इस प्रेमियम सब्स्क्रिप्शन में तीन तरह के प्लान्स हैं, सि अपना प्लान सिलेक्ट करें, बस बन गए आप हमारे प्रेमियम मेंबर,